तो इसके बाद हम बात करते हैं portfolio के बारे में। अब portfolio के नाम पे भी बहुत यहाँ पे धांधली है, बहुत लूट है कि भाई बहुत सारी लोगों ने एजेंसीज खोल रखी हैं कि हमारे पास portfolio बनाओ, हम आपको काम देंगे। हम अब portfolio ज़रूरी है, लेकिन ऐसा नहीं है कि कोई आपसे ये कहे कि मेरे पास portfolio बनाओ तो मैं आपको काम दूंगा, वो चीज़ गलत है। आप portfolio ज़रूरी है, आपको बनाना चाहिए और आपको अपने बजट के हिसाब से बनाना चाहिए, आपको किस तरह का काम करना है उसके हिसाब से बनाना चाहिए। क्योंकि ऐसा नहीं है कि आपने 50,000 का portfolio में बना लिया तो आपको कोई हीरो का रोल मिलेगा या कोई मेन लीड मिलेगा, नहीं। portfolio सिर्फ आपका एक लुक, एक रेफरेंस के लिए होता है कि सामने वाले को ये पता चले कि ये आर्टिस्ट का लुक क्या है, कहाँ फिट होता है, कैसा। क्योंकि काम उसके बाद भी आपको ऑडिशन देना ही पड़ेगा। हाँ, अगर आपको लगता है कि भाई मुझे मेन लीड ही करना है, कंटिन्यूटी ही करना है, अच्छे रोल करने हैं, तो आप महंगा portfolio बना सकते हैं। लेकिन आपको लगता है कि नहीं, मेरे को जैसा काम मिलेगा मैं वैसा कर लूंगा और धीरे धीरे मुझे सीखने की जरूरत है, एज एन actor अभी मेरा वो लेवल नहीं है, तो आप मिनिमम 4-5 हजार, 6 हजार में एक अच्छे 8-10 फोटो खिंचवा सकते हैं, प्रोफेशनल फोटो खिंचवा सकते हैं। और हम जैसे अपने आर्टिस्ट को बनवा के देते हैं, जो portfolio हम लोग 5,000 में बनवा के देते हैं विद मेकअप एंड कॉस्ट्यूम्स, उसके लिए बाहर अगर जाए देखें तो 15 से 20 हजार तो लोग चार्ज कर लेते हैं। और वो 15-20 हजार क्यों चार्ज करते हैं? क्योंकि वो आपको काम का लालच देते हैं। बट हम ये कहते हैं कि नहीं, आपको portfolio जरूरत है, बट आप इसलिए मत बनवाओ कि हम काम देंगे। आपको जरूरत है क्योंकि आपको आगे बहुत जगह भेजना है। और जो काम की जहां तक बात है, तो वहां मैं एक चीज ये कहना चाहूंगा कि अगर कहीं आपने ऑडिशन दे दिया और वो ये कहते हैं कि आपका ऑडिशन सेलेक्ट हो गया, उसके बाद portfolio की कोई जरूरत नहीं रहती। portfolio की जरूरत जब तक है जब तक आप सामने मिलते नहीं है, ऑडिशन नहीं देते। तो portfolio हम लोग बनवाते हैं और बहुत मतलब नॉमिनल रेट्स में हम लोग बनवाते हैं।